जी नमस्कार दोस्तों, Gyanalaya में आपका स्वागत है। एक तरफ EMRS 2023 की जो भर्ती हुई थी उसकी ज्वाइनिंग में देरी पे देरी होती जा रही है। दूसरी तरफ कुछ जगह के प्रिंसिपल्स हैं, कुछ जगह की स्टेट सोसाइटी हैं जो अपने यहाँ अभी भी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे टीचरों की भर्ती कर रही हैं। एक ऐसा EMRS है जिसने अभी आदर्श आचार संहिता लागू होने के दौरान ही कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे टीचरों की विज्ञप्ति निकाली थी, भर्ती के लिए एप्लीकेशन जो है इनवाइट किया था। हम उसकी चर्चा करेंगे कि कौन सा EMRS है और उन्होंने कैसे ये किया था। दूसरी चीज़ है, EMRS की ज्वाइनिंग के संबंध में हम लोग मार्च से सोच रहे थे कि मार्च में हो जाएगा, फिर अप्रैल में हो जाएगा, फिर मई भी आने वाली है, अब जून जुलाई तक सब कुछ चल रहा है। अब इस ज्वाइनिंग में डिले के कई कारण हो सकते हैं। मेन कारण था कि इलेक्शन आ गया इसलिए जो है ज्वाइनिंग डिले हो रही है। फिर आया कि कोर्ट केस चल रहा है इस पर, इसलिए डिले हो रहा है। फिर आ गया कि समर वैकेशन आ गई इसलिए डिले हो रहा है। फिर आ गया कि भाई नेस्ट में जो नेस्ट का हेडक्वार्टर है उनके यहाँ स्टाफ है ही नहीं है, पहले वो अपने स्टाफ भर रहे हैं इसलिए इसमें ज्वाइनिंग में डिले हो रही है। फिर इन्होंने सेकंड डी भी निकाल दी। कई सारी चीज़ें हो सकती हैं जिसके कारण ये ज्वाइनिंग डिले हुई है। लेकिन इस डिले में कुछ जगह के प्रिंसिपल्स जो हैं, कुछ EMRS के जो प्रिंसिपल हैं जो कि खुद डेपुटेशन या कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भरे गए हैं, वो दूसरे कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे टीचरों को भर रहे हैं। हम उनकी चर्चा करेंगे कि वो क्या है, कहाँ पे ये भर्ती निकली थी और उसमें क्या चल रहा है। ये एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल है कालसी देहरादून में। जैसा कि हम सभी जानते हैं देश के कोने-कोने में EMRS बने हुए हैं। इसी तरह का एक एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल है जो कालसी देहरादून उत्तराखंड में बना हुआ है। वहाँ पे टीचर्स की पार्ट टाइम, अ, वैकेंसी निकाली गई थी। अभी जब model code of conduct MCC या आदर्श आचार संहिता लागू हुआ, इस दौरान ये विज्ञप्ति निकाली गई थी। EMRS के जो प्रिंसिपल हैं कालसी के, उनके द्वारा ये वैकेंसी निकाली गई थी, जिसमें पीजीटी केमिस्ट्री के लिए एक पोस्ट निकाली गई थी, पीजीटी इंग्लिश के लिए एक पोस्ट निकाली गई थी, पीजीटी इकोनॉमिक्स के लिए एक पोस्ट निकाली गई थी। एज लिमिट कुछ नहीं था, सैलरी मिलेगी नहीं क्योंकि संविदा पे भर्ती है तो इस पे मेहनताना दिया जाता है या मानदेय दिया जाता है या रिमुनरेशन दिया जाता है। तो एक दिन अगर काम करोगे तो सात सौ रुपया आपको मिलेगा। इस बेसिस पे ये भर्ती की गई थी। क्वालिफिकेशन भी दे दिया गया था, यहाँ पे नोट भी दे दिया गया था। ये जो एप्लीकेशन मांगे गए थे, अपना रिज्यूमे सबको ईमेल करना था 12 अप्रैल 2024 तक। समय तो बीत चुका है, जाहिर सी बात है 12 अप्रैल ख़त्म हो चुका है। लेकिन एमसीसी लागू होने के बाद भी दूसरी तरफ ज्वाइनिंग की प्रक्रिया चल रही है। मान लीजिए डिले हो रहा है लेकिन चल तो रही है परमानेंट टीचरों की, उसके बावजूद भी प्रिंसिपल EMRS कालसी के द्वारा ये विज्ञप्ति निकाली गई थी। उन्होंने क्यों निकाला? क्या उनकी मजबूरी थी, उनके यहाँ स्टाफ नहीं थे, या उनकी मनबढ़ई थी, या उनका अपनी आ, जैसे इन्होंने अभी सारा कुछ भर रखा है अपने यहाँ कॉन्ट्रैक्ट पे, उस बेसिस पे इन्होंने निकाला, क्या कारण रहा है यही बता सकते हैं। लेकिन एक तरफ जहाँ ज्वाइनिंग का इंतज़ार किया जा रहा है, दूसरी तरफ एक जगह के प्रिंसिपल जो कि खुद डेपुटेशन बेसिस पे हैं, जो कि खुद कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे हैं, वो कॉन्ट्रैक्ट टीचरों की भर्ती प्रक्रिया जारी रखे हुए हैं। EMRS में अब तक जितने भी स्टाफ है वो सब कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ही काम कर रहे हैं। और ये भर्ती कैसे हुई है हम सभी जानते हैं कि ये कितना कॉम्पिटिटिव भर्ती हुई थी, कितना पारदर्शी भर्ती हुई है, इसको किसी से डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। हम सभी जानते हैं कि ऐसी भर्तियां कैसे होती हैं। लेकिन एक तरफ ज्वाइनिंग में डिले, दूसरे तरफ जहां पे कॉन्ट्रैक्ट टीचरों को निकालने की बात हो रही है, दूसरी तरफ ये कॉन्ट्रैक्ट और टीचरों को भरते जा रहे हैं। और दूसरी चीज़, अगर हम कालसी की बात करें, एकलव्य जो EMRS model residential school Kalsi का है, यहीं के एक पीजीटी टीचर है, ज्योग्राफी पीजीटी के टीचर हैं, इनके द्वारा ही देहरादून हाई कोर्ट में एक केस डाला गया है कि नेस्ट के पास ऐसी कोई अथॉरिटी नहीं है कि वो EMRS में भर्ती कंडक्ट कर सकें। इसी में कि क्यों ये जो विज्ञप्ति निकली थी 2023 वाली, वो नेस्ट की तरफ से निकली गई थी। नेस्ट जो नेशनल सोसाइटी है EMRS की देखभाल के लिए, भर्ती के लिए, सबके लिए जिम्मेदार है, उसकी कि भाई नेस्ट नहीं करा सकती है, स्टेट सोसाइटी या तो कराए इसकी भर्ती या स्टेट लेवल पे इसकी भर्ती होनी चाहिए। इसको चैलेंज करने के लिए इसी EMRS के एक टीचर हैं, पीजीटी टीचर हैं, जिन्होंने माननीय हाई कोर्ट देहरादून में एक रिट डाल रखी है, जिसकी सुनवाई आज होनी है। 30 तारीख आज है, आज इसकी सुनवाई होनी है। देखते हैं कि क्या फैसला आता है, क्या चीज़ें आती हैं, वो चीज़ भी हम लोग शाम तक इसको डिस्कस करेंगे। कोर्ट केस की अपडेट के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। ये सारी चीज़ें हैं जो अपडेट हमें आपको देना था। और कुछ भी होगा, मेन रूप से आज का जो कोर्ट केस है उसके अगर रिलेटेड कोई अपडेट होगा तो हम शाम को आपको ज़रूर अवगत कराएंगे।